Hello my dear students, once again welcome to my YouTube channel smart GK trick. तो दोस्तों आज का हमारा विषय वस्तु है भारत की जनगणना 2011, सेंसस ऑफ इंडिया 2011 के बारे में हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं और इससे जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सारे क्वेश्चनों को यहाँ पे सम्मिलित किया गया है विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। तो आइए समझते हैं कि हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? तो देखिए भारत में जो पहली बार जनगणना हुई थी वो हुई थी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। तो ये आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। लेकिन यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि भारत में क्रमवार रूप से जनगणना जो है वो कब प्रारंभ की गई? तो अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में वो प्रारंभ की गई। किसके कार्यकाल में की गई? तो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में जो है कि की गई। तो उस क्वेश्चन का आंसर जो है कि आपका अठारह सौ इक्यासी हो जाएगा। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर ए होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार जनगणना किसके कार्यकाल में संपन्न हुई? तो भारत में जो पहली बार जनगणना हुई थी उसका जो संपन्न होने का जो कार्यकाल रहा है वो रहा है आपका लॉर्ड मेयो साहब का कार्यकाल। तो बी आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में संपन्न हुई। और क्रमवार रूप से जो जनगणना संपन्न हुई थी वो लॉर्ड रिपन के टाइम में संपन्न हुई थी। तो उस क्वेश्चन का आंसर लॉर्ड रिपन हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? तो आप लोगों को ये मालूम होना चाहिए, डाटाबेस क्वेश्चन है, आपको एग्जैक्ट ये याद होना चाहिए मोबाइल नंबर की तरह। तो 121 करोड़ एक सौ तिरानवे लाख चार सौ बाईस लोग जो है कि प्रेजेंट टाइम में अगर देखा जाए 2011 की जनगणना के अनुसार तो निवास करते हैं। अभी तो बढ़ गए होंगे क्योंकि 2021 के जनगणना जब तक सामने नहीं आ जाता है उसका डाटा तब तक हमें यही चलाना है। तो ए आंसर बिल्कुल इसका राइट हो जाएगा। विश्व की कुल जनसंख्या में भारत की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत है लगभग? तो 17.5% है भारत की हिस्सेदारी पूरे विश्व की जनसंख्या में। और भारत में कौन सा स्टेट का सबसे ज्यादा हिस्सेदारी है कुल जनसंख्या में? तो वह है उत्तर प्रदेश का 16.5% जो है कि हिस्सेदारी है भारत की कुल जनसंख्या में। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कौन सी जनगणना है? तो ये है आपकी सातवीं जनगणना स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। लेकिन यहां से अगर क्वेश्चन बनता है आपका 2011 की जनगणना जो है कि कौन सी जनगणना है भारत की, तो ये होगी आपकी अगर देखा जाए तो 15वीं जनगणना है, यानी कि डी आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। लेकिन स्वतंत्र अगर लगा देता है तो ये सातवीं जनगणना हो जाएगी। जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य में हिंदू जनसंख्या की प्रतिशतता सर्वाधिक है? तो हिमाचल प्रदेश में हिंदू प्रतिशतता का सर्वाधिक मात्रा जो है कि सर्वाधिक है। तो ए आंसर इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, जनगणना कितने वर्षों में होती है? तो जो जनगणना होती है वो प्रत्येक दस वर्षों में होती है, आप सबको पता है, तो ये आंसर इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की आबादी सर्वाधिक है? तो मैंने अभी अभी बात किया कि जो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है वो 16.5 परसेंट है पूरे भारत की जनसंख्या का, तो ये आंसर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे एक क्वेश्चन और निकल के आता है कि जनसंख्या के हिसाब से राज्यों को आरोही आरोही क्रम में सजाएं, तो उसको देखिए कैसे आप लोग लिखेंगे। सबसे पहले उत्तर प्रदेश सर्वाधिक जनसंख्या है, फिर आपका जो है कि एम ए एम ए महाराष्ट्र आता है एम एच, उसके बाद से बिहार बी एच आ जाता है आपका, उसके बाद से देखा जाए तो उसके बाद से वेस्ट बंगाल आपका जो है कि आ जाता है। तो ये चार राज्य हैं जिनको आरोही क्रम में मैंने सजा दिया है, आप लोगों को देख लेना है। तो सर्वाधिक उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र, तीसरे पर बिहार, चौथे पर वेस्ट बंगाल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या की आबादी के हिसाब से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो वो है आपका सिक्किम। तो ये आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, सबसे छोटा राज्य सिक्किम है जनसंख्या के हिसाब से। यहाँ से एक क्वेश्चन और बनेगा पूर्वी भारत से, पूर्वी भारत के एक राज्य से, जैसे अरुणाचल प्रदेश है आपका। अरुणाचल प्रदेश से एक क्वेश्चन निकल के आता है कि अरुणाचल प्रदेश का जन घनत्व कितना है? तो 17 प्रति वर्ग किलोमीटर स्क्वायर में लोग निवास करते हैं, यानी कि 17 लोग निवास करते हैं कितना, एक किलोमीटर के दायरे में। ठीक है, तो आपको ये मालूम होना चाहिए। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या आपके भारत की जनसंख्या का 16.5 परसेंट है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए एग्जैक्ट आंकड़ा। ठीक है, डाटाबेस क्वेश्चन है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे अधिक घनत्व आबादी वाला राज्य है आपका कौन सा है? तो बिहार है। यहाँ पे कितने लोग रहते हैं? 1106 लोग रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर स्क्वायर के दायरे में। ठीक है, लेकिन यहाँ पे यूटी के बारे में पूछ देता है कि सर्वाधिक यूटी कौन सा है जिसमें जनघनत्व है, तो वो है आपका दिल्ली। ग्यारह हजार लोग वहां पे क्या करते हैं, निवास करते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर स्क्वायर के दायरे में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला राज्य है आपका राजस्थान। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला राज्य है। यहाँ पे पुरुषों की लिटरेसी रेट जो है कि बहुत कम है। ठीक है, तो ये भी मालूम होना चाहिए। मध्य प्रदेश की मैं बात करूँ तो यहाँ पे सर्वाधिक एसटी रहते हैं। बिहार लैंड ऑफ नॉलेज बोला जाता है बिहार को, ज्ञान की भूमि बिहार को बोला जाता है। हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक हिंदू प्रतिशतता वाला राज्य है, आप लोग जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, लिंगानुपात का परिकल्पना कैसे किया जाता है? तो लिंगानुपात क्या होता है, एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, यानी कि देश में प्रति एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या। आपका बी आंसर इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा।
जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है तो 31.2 परसेंट जो है कि सिर्फ और सिर्फ नगरीय जनसंख्या है। और अड़सठ पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो अड़सठ पॉइंट एट परसेंट जो है आपका केवल और केवल ग्रामीण जनसंख्या निवास करती है भारत में, ठीक है। तो सर्वाधिक प्रतिशतता किसका? अड़सठ पॉइंट ग्रामीणों की है, जबकि नगरीय जनसंख्या का नहीं है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में अनुसूचित जनजाति एसटी की संख्या सर्वाधिक है? शेड्यूल्ड ट्राइब की जनसंख्या सर्वाधिक है, तो मैंने अभी अभी बताया मध्य प्रदेश। और एससी की मैं बात करूं तो पंजाब, ठीक है, आप लोगों को याद होना चाहिए। Bihar land of knowledge, Maharashtra दूसरा स्थान पे जनसंख्या की दृष्टि से, बिहार तीसरा स्थान पे, केरल। यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि सर्वाधिक साक्षर राज्य कौन सा है, तो केरल है चौरानवे परसेंट के आसपास। और इसकी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे पुरुषों और महिलाओं की जन जो लिटरेसी रेट है वो भी सर्वाधिक है अन्य राज्यों की अपेक्षा। भारत में प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है, तो देखिए भारत में साक्षर तभी माना जाएगा, लिटरेट तभी माना जाएगा जब आपकी आयु सात वर्ष से ऊपर हो और आपको लिखना पढ़ना और सुन-, सुनना और समझना तीनों चारों आ रहा है चीज़ें, तो आप लिटरेट हैं, अदरवाइज आप नहीं हैं भारत में। तो डी आंसर इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 2011 में देश के किस राज्य में सबसे कम साक्षरता दर थी? तो वो थी आपकी बिहार की इकसठ पॉइंट फाइव परसेंट थी, ठीक है। यहाँ पे जबकि पुरुषों की लिटरेसी रेट ज़्यादा है महिलाओं की अपेक्षा, लेकिन राजस्थान में पुरुषों का लिटरेसी रेट सबसे कम है। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या राजस्थान की ही है, ठीक है। उड़ीसा को एक नाम से जाना जाता है कलिंग, कलिंग के नाम से जाना जाता है, प्राचीन नाम है इसका, वो भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए, ठीक है। दूसरे स्थान पर अगर आंध्र प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो सर्वाधिक लंबी दूसरी तटरेखा जो है आपकी आंध्र प्रदेश की है। पहली सर्वाधिक लंबी तटरेखा आपकी गुजरात की है, दूसरे नंबर पे आंध्र प्रदेश है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। 2011 की जनगणना में बिहार की अनुमानित आबादी है, 2011 की जनगणना में बिहार की अनुमानित आबादी की अगर मैं बात करूं तो 10 करोड़ है, तो सी आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। पहले स्थान पे उत्तर प्रदेश, दूसरा स्थान पर महाराष्ट्र, तीसरा स्थान पे बिहार, चौथा स्थान पे वेस्ट बंगाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार देश में किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या रहती है? लगभग 20 करोड़। तो मैंने बताया 19.5 परसेंट जनसंख्या उत्तर प्रदेश में निवास करती है, तो सी आंसर इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार दूसरा सबसे आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो आपका है महाराष्ट्र, तीसरा आपका बिहार और चौथा आपका जो है कि वेस्ट बंगाल है। तो ये आंसर इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट हो जाता है, ठीक है। तो ये आज का हमारा 20 प्लस क्वेश्चन थे। तो दोस्तों आप लोगों को ये कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।